हेलो दोस्तों, आजकल जिस तरह के हालात चल रहे हैं, उन्हें लेकर मैं अक्सर आपसे कुछ छोटे मोटे किस्से कहानियाँ शेयर करता रहता हूँ, ताकि आपको कुछ पॉजिटिव मोटिवेशन मिलती रहे इस टफ पीरियड से गुजरने के लिए, इन मुश्किलात का सामना करने के लिए। तो ऐसा ही एक बचपन में सुना हुआ किस्सा मुझे आज याद आया। मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूँ, आपको भी अच्छा लगेगा और उससे कुछ प्रेरणा भी मिलेगी, कुछ शिक्षा भी मिलेगी। तो किस्सा कुछ यूँ है कि एक बार एक हस्बैंड वाइफ थे, एक कपल। अब मुझे पता है कि हस्बैंड वाइफ का नाम सुनकर बहुतों के चेहरे पे हँसी आ जाएगी, क्योंकि हस्बैंड वाइफ के जोक्स भी आजकल लॉकडाउन पीरियड में बहुत वायरल हो रहे हैं। हाँ बट मेरा किस्सा जोक से कुछ हटकर है, बट है यूजुअल। हस्बैंड आम बाकी हस्बैंड की तरह सीधा, सच्चा, शरीफ, वाइफ का कहना मानने वाला, और वाइफ इस किस्से में बिल्कुल यूजुअल, बहुत ही तुनक मिजाज, गुस्सैल, पति का कहना नहीं मानने वाली। ओह सॉरी सॉरी देवियों, प्लीज़ नाराज़ मत होना, गुस्सा मत होना, किस्से को किस्से की तरह लीजिए, मैं पर्सनली आपकी नाराज़गी मोल नहीं लेना चाहता। तो जैसा मैं कह रहा था कि हस्बैंड बहुत ही शरीफ, सीधा, सच्चा इंसान था, तो वाइफ उसकी बिल्कुल भी उसका कहना नहीं मानती थी। हस्बैंड ने कई बार समझाने की कोशिश की कि मेरा कहना मान लिया करो, अच्छी रहोगी, मगर वाइफ ने पूरा दृढ़ निश्चय कर लिया था कि मैं अपने हस्बैंड की कोई बात नहीं मानूँगी, जैसा ये बोलेगा उसका ऑपोजिट ही करूँगी। बट हस्बैंड बहुत प्यार करता था अपनी वाइफ से, तो फिर भी एडजस्ट कर लेता था। वो गांव में रहते थे, तो पुराने समय में गांव में एक गांव से दूसरे गांव जाने के लिए साधनों की बहुत कमी होती थी। तो उनको भी जब दूसरे गांव जाना होता था, फॉर एग्जांपल वाइफ के मायके में जाना होता था, तो रास्ते में एक नदी पड़ती थी, तो वो नदी उनको पार करनी पड़ती थी। कभी कभार नदी में पानी कम होता था तो वो पैदल चल के पार कर लेते थे, कभी कभार पानी थोड़ा ज़्यादा होता था तो उनको तैर कर पार करनी पड़ती थी, या कोई अगर नाव वगैरह मिल जाए तो उसके सहारे पार करनी पड़ती थी, या फिर कोई ऐसा जानवर जिसकी पूंछ पूंछ पकड़ कर वो जा पाएँ, उसकी हेल्प वो लेते थे। तो ऐसा ही एक दिन आया, वाइफ को अपने मायके जाना था। हस्बैंड ने बहुत समझाया कि मौसम थोड़ा ख़राब है, बरसात वगैरह चल रही है, तो अभी तुम ये प्लान कैंसिल कर दो। बट नो, अगर आप कह रहे हैं कि प्लान कैंसिल कर दो तो ये प्लान कभी भी कैंसिल नहीं होगा। तो फिर बेचारा, जैसे मैंने पहले कहा, शरीफ सा हस्बैंड वाइफ की बात मान गया। दोनों निकल पड़े वाइफ के मायके, हस्बैंड के ससुराल जाने के लिए। जैसे ही नदी पे पहुंचे तो वहाँ पर बहाव तेज़ था, पैदल या तैरकर नदी पार कर पाना मुश्किल था, कोई किश्ती वहाँ पे थी नहीं। हाँ, दो गायें ज़रूर वहाँ पे खड़ी थी। उनमें से एक गाय की पूंछ तो पूरी थी, दूसरी गाय की पूंछ थोड़ी थोड़ी क्या काफ़ी कटी हुई थी। मतलब उसकी पूंछ को पकड़कर तैर कर नदी पार कर पाना काफ़ी मुश्किल काम था। तो जैसे मैंने पहले कहा, हस्बैंड बहुत प्यार करता था अपनी वाइफ को। उसने कहा कि तुम एक काम करो, ये पूरी पूंछ वाली गाय को तुम पकड़ो और ये आधी कटी हुई पूंछ वाली गाय को मैं पकड़ता हूँ, तो हम लोग आराम से नदी पार कर लेंगे। अब वाइफ ने तो प्रण ले रखा था कि हस्बैंड की वाइफ बात नहीं माननी है और उनकी बात का उल्टा ही करना है। तो उस प्रण के चलते वाइफ ने बोला, ना जी, मैं तो वो आधी पूंछ वाली गाय ही पकड़ूँगी, आप पकड़ो ये पूरी पूंछ वाली गाय। बहुत समझाया हस्बैंड ने, मगर वहाँ पे सीन क्रिएट हो गया। वाइफ जिद पे अड़ गई और जब वो अड़ गई तो आपको पता ही है, वाइफ जब जिद पे अड़ जाती हैं तो बेचारे हस्बैंड गिव अप कर ही देते हैं। मेरा एक्सपीरियंस तो यही कहता है। तो फिर हस्बैंड ने मजबूरी में पूरी पूंछ वाली गाय को पकड़ा, वाइफ ने आधी पूंछ वाली गाय को पकड़ा, दोनों ने गाय को नदी में उतार दिया और जैसे ही गाय बीच मझधार पहुँची, वाइफ बड़ी मुश्किल से पूंछ पकड़ पा रही थी। पानी का बहाव बहुत तेज़ था, उसकी पकड़ छूट गई और वो पानी के बहाव के साथ ही बह गई। अब हस्बैंड बेचारा इतना अच्छा तैराक तो वो भी नहीं था कि वो अपनी वाइफ को इतने तेज़ बहाव में बचा पाता, तो मजबूरी में अपना सिर पकड़कर वो दूसरे किनारे पहुँचा और वहाँ जाकर, ससुराल जाकर उसने ये दुखद समाचार सुनाया। अब ये कहानी को सुनाने के पीछे मकसद क्या था? आज जब पूरा देश, पूरा विश्व कोरोना से लड़ रहा है, इस महामारी से लड़ रहा है, तो जो सबसे अच्छी सलाह सरकार और सभी डिपार्टमेंट्स हम सबको दे रहे हैं वो ये है कि घर के अंदर रहिए, घरों से बाहर ना निकलिए किसी भी कीमत पर, अगर आप खुद को और अपने परिवार को कोरोना से बचाना चाहते हैं। मगर आज भी इस किस्से की उस वाइफ के जैसे बहुत से लोग आधी पूंछ वाली गाय के पीछे ही पड़े हैं। उन्हें समझाया जा रहा है बार बार कि पूरी पूंछ वाली गाय को पकड़ो, मगर वो जिद पर अड़े हैं, नहीं हम तो आधी पूंछ वाली गाय ही पकड़ेंगे। और आधी पूंछ वाली गाय को पकड़ के अंजाम क्या हुआ? मौत के मुंह में गए। यहाँ डिफरेंस क्या है कि ये लोग खुद तो मौत के मुंह में जाएंगे ही, बट अपने साथ साथ सैकड़ों हज़ारों और लोगों को भी मौत के मुंह में लेकर जाएंगे। तो अभी भी समय है, सरकार ने लॉकडाउन एक्सटेंड किया है। मेरी रिक्वेस्ट है इन सभी लोगों से कि इस किस्से की तरह आधी पूंछ वाली गाय मत पकड़ो, पूरी पूंछ वाली गाय पकड़ो, समझदारी दिखाओ, सरकार की सभी इंस्ट्रक्शंस का पालन करो, घरों के अंदर रहो, कोरोना से खुद भी बचो और अपने परिवार को भी बचाओ। Thank you.